हेला बच्चों, बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज आई है CBSC की तरफ से 2022 में जो बच्चे एक्जामनेशन देंगे उनके लिए आपको पता ही होगा कि टर्म वर और टर्म टू यानि दो एक्जामनेशन दो बाइफरफिकेशन कर दिये गए हैं 12th क्लास और 10th क् होता है लेकिन इस वीडियो में यही जानकारी केवल नहीं है इस वीडियो में मैं आपको डिटेल्ड जानकारी दूंगा पूरी जो की पॉइंट बाइपॉइंट सी बेसी सर्कुलर जो इस्यू किया गया उसके बारे में है मैं हर बात को समझाऊंगा तो वीडियो थोड़ कुरोना की वज़े से स्कूली ना जा पाएं, साल भी ऐसा कुछ दिक्कत हो तो फिर CBSC क्या करने वाला है, या मालीजे लेट स्कूल स्कूले सित्मबर, अक्टूबर, नॉम्बर तक तो CBSC क्या कर सकता है, किस तरह से आपके रिजल्ट्स को बना सकता है, ये सारी बात मैं CBSC न ले जाके आपको authentic proof के साथ बातें बताने वाला हूँ, जो बच्चे physics और mathematics के हैं 11-12 के, उनके लिए पढ़ाई की वीडियो, super quality, very good explanation के सार्थ, इस अर्विंद academy चैनल पे लब्द हैं, आप इसको subscribe कर सकते हैं, और साथ में वीडियो को देखिए, math और physics 11-12 की fantastic way में आपकी स subscribe कर सकते हैं, चली बात को शुरू करते हैं, वीडियो अगर पसंद आए, तो like जरूर कीजेगा, आई ये चलते हैं laptop की screen में, और पहले ये देखते हैं, कि कहां से circular को आप देख सकते हैं, जैसे authenticity साबित हो जाए, फिर मैं एक एक करके point उठाऊंगा, और सारी बाते आपके स commission मिलती रहती है, ये official website है, CBSC की, अब इसके बाद आप देखी, यहाँ पर कई बाते ये academic की बात करूँ, तो academic में पहला है वाला ही जो link है, special scheme for assessment for board examination 10th और 12th, इसको जब आप click करेंगे, तो ऐसे ये window खुल जाती, मैंने already खुलके रखी हुई है, आपको ये circular दिखाई पड आज मैं आपको बारीक बारीक पॉइंट सारा बताता जाऊंगा, ये July 5 को release किया गया है, और जो बच्चे 21-22 में, ये दिखिया आप लिखावा है, special scheme for assessment for board examination classes 10th and 12th for the session 2021-22, ये करीबन total 5 page का circular है, देखिये, और इसकी ही बातों को मैंने निकाल के, देखिये, जैसे special schemes को पूरी बात उन्हें बहुत सुन्दर तरीके से देखिये, इसमें कही गई है, मेरे क्याल से आप ये आसानी से देख पा रहे होंगे, अब हम लोग चलते हैं सीधे बिना देर किये, समझने की कोशिस करते हैं, कि क्या क्या चीज हमारे लिए बहतर है, और क्या ये बताने की क पूशिस कर रहे हैं, आइए चलते हैं हम लोग पावर पॉइंट वाले प्रेजेंटेशन में, आइए, तो देखिये बच्चों यहां पर पहला जो स्पेशल स्कीम, यानि की पॉइंट वन मिनों ने बताया था कि जो कोरोना की वज़े से 2021 के एक्जामनेशन में देखेते ह हुई, उसको बहुत अच्छी तरीके से उन्होंने सरकार ने मैनेज किया, CBSC ने मैनेज किया, फिर अल्टिमेटली तोकि कोरोना गया नहीं, इसकी वज़े से फिर उनके एक्जामनेशन कैंसल करने पड़े और रिजर्ट वो उसकी बिसेस पर देंगे, इस बात को देखते यह बड़े अच्छी बात नोंने की है कि तैयारी 2021-22 में एक्जामनेशन जो बच्चे देंगे, उनके लिए पहले ही कुछ घुजराएं करने शुरू कर दिये, यानि प्लानिंग करने शुरू कर दिये, यह बेटा मेरे हिसाब से एक बहुत अच्छा फैसला है कि आप कुछिन को दूर करने की कुछिस शुरू से ही की जा रही है, तो चलते हैं हम लोग और देखते हैं क्या क्या है इसमें हमारे लिए, मैं समझाता भी चलूँगा, बिल्कुल समझाते हुए, इस पैशल स्कीम फोर 2021-2021-2022 के बच्चों के लिए, देखिए, एकडेमिक सेशन स्लेबस है इस टर्म में, यानि अगर किताब में 14 चैप्टर्स हैं, तो 7 चैप्टर्स पहले वाले टर्म में, 7 चैप्टर्स दूसरे वाले टर्म में मानी जा सकते हैं, 15 हैं, तो किसी में 7 और किसी में 8 हैंगे, और फिगर है तो, और भी असी बात है, तो in two terms by the following systematic approach by looking into the interconnectivity of the concepts and topics by the subjects, अब आपके मन में, अभी मैं बताता जाऊंगा कि मन में ये प्रशन उटेगा, कि सर्थ शुरू के साथ आएंगे, या slivers में कौन से साथ आएंगे, पता कैसे चलेगा, इसके बारे में भी उन्होंने जानकारी दी है, तो वीडियो के देखते रहे हैं, सारी जानक एक्टेट क्लासेज, टेंथ एंड ट्वेल्थ एक्जामिनीशन एक्जामिनीशन इनका टोटल जो अबजेक्टिव है, ये 50 प्रशन स्लेवर्स की बात कर रहा हूं, जो टोटल अबजेक्टिव है बेटा, वो यही है, कि एक्जामिनीशन बूर्ड वाले पैटर्न पे रहे हैं, तो आठ से लेके 14 चकेट चेप्टर्स टम टूम में आएंगे, ये भी बात इन्होंने आगे कहिए, जो मैं आपको आगे दिखाने वाला हूं, तो चलिए सेकेंड स्लाइड पे चलते हैं, फटाफट ये रही सेकेंड स्लाइड, अब दसलेबस फॉर दी बोर्ड इन्होंने कि साफ तौर पर क्या कहा है, कि जो सलेबस है, अभी जो सलेबस इन्होंने जारी किया था, 31 मार्च को 2021 को देखिए, ये सलेबस भी आप पा सकते हैं, मैं लिंक भी नीचे अटाइच कर दूँगा, डिस्किप्शन में वहां से भी ले सकते हैं, इसी पेसिस पे प कुछ फिर बदल की जाएगी, rationalization का यही मतलब है, तो कि सारी classes online चल रही है, और इन्होंने इसका भी जिक्र आगे किया है, जो मैं बताऊँगा कि अगर पूरे साल online उसकूली ने खुल पाएं, तो क्या होगा, खेर आगे देखेंगे हैं लोग, तो सलेबस का rationalization possible है, अभी आपको यह मान के चलना है, कि जो सलेबस आपको 31 मार्श 2021 को दिया गया था, उसी को आप follow करेंगे, चलिए बहुत सुन्दर बात, आगे चलते हैं, साथ भी इन्होंने बोला है कि जो efforts हैं, will be made to make internal assessment practical and projects work more credible and valid, इन्होंने ये बात पे ध्यान रखने की कुशिस किए, कि जो आ आप internal assessment हैं, उनको आप हलके में बिल्कुल मत लीजेगा बिटा, क्योंकि उस्कूल वाले examinations, test, mcq online बहुत तरके लेते जाएंगे, क्योंकि ऐसा आप corona के बारे में किसी को पता नहीं है, जहां तक कि लोग कह रहे हैं, या survey मैंने पढ़ा है, इसमें मैं slide डालना भूल गया कि September, August में wave, third wave आने के chance है, और peak September में आएगा, ये सब situation अगर हो जाती है, तो हो सकता है examination, school खुली न पाएं, उस situation में जो internal assessment होंगे, चाहे वो online ही हो, उसी basis पे result बनेगा, तो आप किसी भी अपने test को हलके में ना लीजिएगा, अच्छी preparation करिएगा, तो ये तो पहली बात ह हो गई, आगे बात करते हैं, करिकुलन यानि स्लेबस की बात कर रहा है, बात समझ गए ना, पहली बाली की term, दो terms मैं फिर से एक बार repeat कर दूँ, बिना इसकी चिंता की हुए कि समय कितना लगने वाला, term one, term two, दो तरह के exam सोंगे, जो term one होना है, इन्होंने बताया है, कि व आपका जो term one होगा, उसकी deadline जो नम दिये, November, December, 4-8 हफ्तों का वक्त दिया जाएगा, MCQ किस तरह का आएगा, वो भी देखिए बात है, यहाँ पर देखते हैं, और उसको समझे की कोशिस करेंगे, यहाँ पर देखिए, आगे बात कही गई, यह सारी बात detail में है, तो details of curriculum transaction, तो इसमें जो आपका तरीका है, तो कि 9-10 वालों के लिए भी और 11-12 वालों के लिए भी periodic test की बात की गई है, बाकी बाते की गई हैं, जो आप समझ सकते हैं, मेरे जो board examination के बच्चे हैं, 10-12 वो ध्यान इतना रखें, इस slide से जो हमें समझना चाहिए, कि हम लोग को हमारे सा examination आ रहे हैं, test है, internal assessment के या practical है, वायबा है, या कोई भी examination है, उनमें पूरी productivity, पूरी पढ़ाई के साथ शामिल हूँ, आगे बात करते हैं, क्योंकि यहीं इंत में आपके base बन सकता है, result का, अगली slide की बात करते हैं, term 1 के examination किस basis पे लिए जाएंगे, इसका जिकर करते हैं, तो देखिए, यहाँ पर जो मैं बात बता रहा था कि term 1 का examination है, यह देखिए, यह November से December 2021 में होगा, November December में 4 से 8 हुटों का वक्त यह schools के लिए देंगे, और इनकी बातों से clear है, कि आपका जो center होगा, वो school ही होगा, कहीं और जाके examination, term 1 के लिए नहीं देना है आपको, हाँ, यह बाते नहीं लिखी, आगे मैं बताता जाओंगा, दीरे-दीरे, साथ मी paper कैसे होंगे, देखिए, यह 90 minutes की paper है, 90 minutes का paper होगा, MCQ आएंगे, इसके अंदर केवल, यह जो MCQ है, मैं इसको थोड़ा सा side ले लेता हूँ, शायद ही मेरी photo की वज़े से cut रहा होगा, तो इसको म भी पढ़ने में तकलीफ ना हो, गडबल कर दी मैंने, इसमें आते हैं और इसको उड़ाते हैं, अगली slide में भी शायद ऐसा करना पड़ जाए, anyway, बात को आगे बढ़ाते हैं, तो आप समझ रहे थे जैसा, कि 90 minutes का देखिए paper है, यह valid information है, 50% का syllabus आएगा term 1 में, MCQ आएंग होंगे, आप चिंता ना करें, थोड़ी practice करेंगे, नंबर खुब अराम से मिल जाएंगे, लिकिन सावधान रहना होगा, क्योंकि MCQ में subjectivity नहीं होती, सही तो सही, गलत तो गलत, इस बात का ध्यान अकने की ज़रूरत है, और यह जो question paper आएंगे, यह school वाले नहीं में paper कराएंगे, वो हमार sheet में भरके भेजेंगे, और number आप उस तरह पाएंगे, मोटी बात यह है, कि इसको in-house examination नहीं समझना है, कि teacher जान पैचान का school अपना नंबर तो मिली जाएंगे, ध्यान लखिएगा मेरी बात, क्योंकि यह सारी कहानी हो तो इस तरह रही है, लेकिन teachers यह वहाँ से जो team होगी, उस school आपके आएगी और अपने surveillance में अपनी निगरानी में papers conduct कराएगी, तो समझ गया होगे, term 1 होगा, MCQ basis पे 50% का syllabus है, और 7 में case study और assertion reasoning वाले सवाल आने वाले हैं, अब आगे की बात करते हैं, एगली slide की बिटा, जिससे हमारी बातें धीरे- clear होती चली जाएं, अब बात रही term 2 की, term 1 मान लीजिए, दे दिया नवमर दिसंबर में, अब term 2 कब होंगे, तो term 2 की चर्चा करें अगर हम लोग, तो हम यह देख पा रहे हैं, इनके हिसाब से मार्च एपरेल में examination 2022 के लिए जाएंगे, board examination term 2 की बात कर रहे हैं, इसमें भी term 2 की examination में, board आपका center बाहर डाल सकता है, या डालेगा, जैसा इन्हों नहीं लेका है, जहां भी center आपको पढ़ेगा, वहाँ जाके examination देते आएं, देना होगा, अच्छी बात क्या किये, दो गंटे का paper होगा, अभी तक आपको मालूम है, तीन गंटे का paper होता था, तो आपक जो paper examination होगा, और दो गंटे का paper होगा, इसके अंदर सभी तरह के question मिलेंगे, केवल mcq नहीं, mcq भी मिलेंगे, और open ended question, short answer वाले, ये दिकी long वाले answer type, सारी चीज़ मिलेगी, मेरे काल से आप बात समर्वें, मैं highlight करना चाहूंगा, आपके दिमाग तक इसलिए मैं detailed video बना रहा हूँ, कोई भी point आपकी नजर से miss ना हो, तो आप समझ पाए होंगे, कि सभी तरह के questions आपके सामने आएंगे, साथ में दिखिए, in case, अब ये 7 में उन्होंने क्या लिखा है, कि in the case, the situation is not conducive, मैं इसको भी highlight करना चाहूंगा, मा लीजे term to examination, ना ले पानी की विवस्था बने कुछ दिक्कते हों, कोरोना फैला हुआ हो, तो उस समय आपका फिर से 90 मिनट का MCQ ले लिया जाएगा, बलब डिस्क्रिप्टिव छोड़ते हुए, जेड़ घंटे, 90 मिनट का मतलब, उसके अंदर MCQ लिये जाएंगे, अब आपके मन में ये प्रशन बच्चों के नॉ करूंगा, 2022 के examination की बात कर रहे हैं, तो marks of the term 2, ये जो term 2 के हैं, examination के, would contribute to the final overall score, यानि जो final result बनने वाला है, अगर ये दोनों term 1, term 2 ले लिए जाते हैं, तो इन दोनों का major contribution होने वाला है, internal assessment के साथ में, दोनों का waitress same होगा, अब आगे समझते हैं, कि अब different situations, भाई ये तो न नोंने बात बता दें भी, मैं summarize भी कर दूँगा, दो मिनट में, कि अगर अब corona की स्तिती future में किस नहीं देखी है, third wave आ जाए, fourth wave आ जाए, God knows, इश्वर जाने, तो उसको देखते हुए, क्या-क्या हो सकता है, अभी की दशा में, वो नोंनों बताने की कोशिस किये, जो एक अच्छी पहल और अच्छा initiative है, आगे चलते हैं समझने की कोशिस करते हैं, तो यही बात इन्होंने लिखी कि different situations में, क्या-क्या CBSC करने वाली है, examination को लेके, तो in the case, situation of the pandemic improves, and students are able to come to schools or centers for taking the exams, मतलब अगर corona की स्तिती बहतर हो जाती है, बच्चे, उसकूल जा पाते हैं, और would conduct term 1, term 2 examination at its schools, यह साफ लिख रहे हैं कि उस दशा में, जो term 1, term 2 examination है, वो schools में कराये जाएंगे, या centers में कराये जाएंगे, term 1, उ स्कूल में ही होगा, पहले इनोंने बताया था, and the theory marks will be distributed equally between the two exams, अब जब term 2, term 2 करा, term 1, term 2 करा लिए जाएंगे, तो theory के number anyway से, दोनों को equal weightage देते हुए, आपको मिल जाएंगे, शर्त यह है, कि pandemic की स्तिती पहले से बहतर हो, और आप उस्कूल या centers में जाके exam दे सकें, यानि कि उनकी निगरानी भी दे सकें, कुछ गरवड़ी की chances जिसमें कम से कम हो, अगली slide के तरफ फटा फट चलते हैं, और अच्छे से समझते ह कि आगे क्या है, अब दूसरी situation का ये जिकर कर रहे हैं, जिसमें बोलाए, in case the situation of the pandemic forces complete closure of the schools during November, December, अब इनोंने काया कि मान लीजे, pandemic की स्तिती ऐसी होती है, कि November, December तक हमारे उस्कूल खुली ही नहीं पाते हैं, लेकिन term 2 के लिए centers पे कराय जा सकते हैं, फिर से repeat कर रहा हूं, November, December तक आपका नहीं उस्कूल खुल पाया, लेकिन term 2 का exam, उस्कूल या centers पे कराने की स्तिती बन गई तो, term 1 की नहीं बनी समझ करिये, term 2 की बनी, तो term 1 MCQ based would be done, online या offline, मतलब Corona फैला हुआ है, तो उसकी वज़े से term 1 आपका online भी लिया जा सकता है, offline के साथ साथ, अगर pandemic फै term 2 examination के लिए, March, April में स्तिती सुधर गई, तो center पे जाके आप examination दे देंगे, उस situation में, अगर बच्चा home में, घर में रहके exam देता है, यह देखिए, बड़ी सुन्दर बात लिखिए, in this case, what will happen, तो weightage जो रहेगा, term 2, जो की school में जाके exam देंगे, उसका जादा कर देंगे, यह weightage का मतलब आप समझते हैं, यगर 50-50 number के paper हुए थे, तो term 2 वाले का 50 की दरा हो सकता है, 60 का weightage कर दें, यह 70 का weightage कर दें, और क्योंकि आपने पहला term घर पे रहके दिया है, तो वहाँ बहुत जादा निगरानी संभव नहीं है, तो उसके weightage को घटा दे, rationalization करने के लिए यह दूसरी situation है, तीसरी समझते हैं हम लोग, कि in the case situation of the pandemic forces complete closure of the schools, माल लीजे कुछ ऐसी इस्तिती होती है, कि कोरोना की वज़े से हम लोग का school खुली नहीं पाता इस साल, पूरी बंदी रहती है मार्च अप्रेल 2022 तर, but term 1 exams are held at schools और centers, और उस इस्तिती में जो term 1 के exams हैं, वो center पर हो जाएं, तो क्या होगा, तो लिखाए result would be based on the performance of the students of term 1, MCQ based examination and internal assessment, the weightage of the marks of the term 1 examination conducted by the board will be increased, क्या कह रहे हैं समझ पाए होंगे न, कि माल लीजे term 1 पूरा school बंद रहे गया, complete closure रहा, लेकिन term 1 examination आपके school में हो पाए, उस दशा में क्या होगा, उस दशा में term 1 का weightage बढ़ा दिया जाएगा, प्लस weightage के सासाथ internal assessment को अंदर ले लेंगी, अगली बात करते हैं, जो last situation रहे हैं, कि in the case, the situation of the pandemic forces, complete closure, ये कह रहे हैं कि भाई, पूरी पूरी बंदी है, Schools and boards conducted term 1 to exam taken by the candidate's home, मतलब कह रहे हैं कि इस तरह का coronavirus का effect रहा, कि आपका school खुली ही नहीं पाया, आपके जो examination है, वो घर बैठे ही आप दे पाए, आप school ये center में examination दे ही ना पाए, online ही दिया, घर में बैठके देंगे, तो normally online देंगे, उस situation के अंदर, क्या करेंगे ये, result would be computed on the basis of the internal assessment, यानि internal assessment के basis पे आपका result देंगे, प्रेकल, project work and theory work of term one, term two exams taken by the candidates from whom, ये बाद ध्यान कियेगा, from whom, और फिर इसी तरके से moderation policy भी apply कर दी जाएगी, moderation policy क्या होता है, वो दो-तीन साल पहले apply की गई थी, उसमें rationalization कर देते हैं, अपने हिसाब से number बढ़ा सरल पेपर है, उसमें normally, आप ही बान के चलें, कि बच्चों को फाइदा होने के chances जादा रहते हैं, हो तो कुछ भी सकता है, लेकिन फाइदा जादा होता है बच्चों को वो मैं कभी, अब मैंने वीडियो बना रहा है, कम audition policy के ओपर जो लागू की जाती रही है, इस तरह से in the above case, data analysis of marks of students will be undertaken to ensure the integrity of the exams, तो ये पूरी detail थी, आता हूँ पुरे screen पर अपनी एक राय देने के लिए, तो बच्चों आपने देखा कि सबसे पहली बात बिटा, मैं जिस हो सकता है, उसके लिए preparation या planning देख रही है, और हमारे सामने confusion कम हो रहा है, जो आपको करना चाहिए, वो मेरे हिसाब से आपको अपनी पढ़ाई पर जोड़ देना चाहिए, जो भी schools में examinations या test, internal assessment हो, उनको थोड़ा sincerely take care करें, क्योंकि Corona हो सकता है, पुरे साल रह जाए, य क्याहा तक जाए, किसी को नहीं मालूम, तो आप हर test में ये सोच के चलें, कि मुझे number gain करने, जो की contribute करेगा final examination के लिए, term 2, term 1, term 2 के दो exam हो चुके हैं, MCQ होगा term 1 के अंदर, जैसा मैंने बताया था, कि syllabus को थोड़ा rationalization वो करेंगे, 50% syllabus term 1 में आएगा, और बचा हुआ 50%, प से कम रहे, MCQ based होगा पहला term, totally जिसमें case study, assertion reasoning वाले सवाल आएंगे, return ते विद्या नहीं चलेगी वहाँ, term 2 की बात करें, तो वहाँ पर सारे तरह के questions आएंगे, long भी आएंगे, short भी आएंगे, सब कुस तरह का question मिलेगा, अगर term 2 इस तरह से करा पानी की स्तिति ना बनी, तो 90 मिनट का MCQ फिर से करा लिया जाएगा, फिर उन्होंने बाकी बाते कर दी है कि syllabus में rationalization होगा, और साथ में different situations में क्या क्या हो सकता है, पूरे साल बंद रहे तो क्या हो सकता है, वेगरा वेगरा, तो इस तरह मैंने पूरी बात को explain किया है, मुझे उमीद है कि ये वीडि किया था, कि math और physics की पढ़ाई, अगर आप करना चाहते हैं, तो free of cost Erwin Academy चैनल से कर सकते हैं, top quality के वीडियो आपको मिलेंगे, और उसका link description में दिया है, बाकी चीजों का जो आप के लिए फाइदे मंद हो सकती है, thank you very much, wish you all the best.